vastushastra टिप्स। पहला, सब कुछ ठीक होने के बाद भी आपको लगता है कि हमारे हाथ में धन नहीं रुकता तो आपको अपने घर के दक्षिण पूर्व दिशा क्षेत्र से नीला रंग हटाने की ज़रूरत है। इस दिशा में हल्का नारंगी, गुलाबी रंगों का प्रयोग करें। दूसरा, घर के अंदर लगे हुए मकड़ी के जाले, धूल गंदगी को समय समय पर हटाने से घर में नकारात्मकता ऊर्जा नहीं रहती। तीसरा, घर में बनी हुई क्यारियों या गमलों में लगे हुए पौधों को नियमित रूप से पानी देना चाहिए। यदि कोई पौधा सूख जाए तो उसे तुरंत वहां से हटा दें। चौथा, दक्षिण पूर्व दिशा में ओवरहेड वाटर टैंक की व्यवस्था करना लाभप्रद रहता है। पांचवा, दरवाजे को खोलते तथा बंद करते समय सावधानियों से बंद करें ताकि कर्कश ध्वनि न निकले। छठा, यदि आपने घर में पूजा घर बना रखा है तो शुभ फलों की प्राप्ति के लिए उसमें नियमित रूप से पूजा होनी चाहिए एवं दक्षिण पश्चिम की दिशा में निर्मित कमरे का प्रयोग पूजा अर्चना के लिए नहीं किया जाना चाहिए। सातवां, गैस का चूल्हा किचन प्लेटफॉर्म के आग्नेय कोण में दोनों तरफ से कुछ इंच जगह छोड़कर रखना वास्तु सम्मत माना गया है। आठवां, शयन कक्ष में ड्रेसिंग टेबल हमेशा उत्तर या पूर्व दिशा में रखनी चाहिए। सोते समय शीशे को ढक दें। नौवां, घर या कमरों में कैक्टस के पौधे या कंटीली झाड़ियाँ या कांटों के गुलदस्ते जो कि गमलों में साज सजा के लिए सजाते हैं, उनसे पूरी तरह बचना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।